एक बार विवेकानंद से उनके शिष्य ने पूछा कि प्रभु आप इतनी आसानी से किताबें, बुक्स पढ़ लेते हो, कंप्लीट कर लेते हो, कहीं कहीं बुक्स पढ़ देते हो, हमसे तो एक भी बुक पूरी हो नहीं पाती, एक भी पुस्तक पूरी तरह नहीं पढ़ पाते और मन इधर उधर भागता रहता है, तो इसका क्या कारण है? तो विवेकानंद बोलते हैं कि जो तुम्हारा दुश्मन है वही मेरा दोस्त है, बस यही कारण है। शक्ति तुम्हारे पास भी है, शक्ति मेरे पास भी है, पर वो जो शक्ति तुम्हें आगे बढ़ने नहीं दे रही है वही शक्ति मुझे आगे बढ़ा रही है, और वो शक्ति है आपका मन। जब आपका मन आपका दोस्त हो तो आपको वो जमीन से आसमान तक ले जा सकता है, और वही मन अगर आपके कंट्रोल से बाहर है, आपका दुश्मन है, तो फिर अगर आप आसमान तक जाने की क्वालिटी भी रखते हैं ना, तब भी नहीं जा पाएंगे। तो सबसे पहले जो आपका सबसे पहला दोस्त होना चाहिए वो आपका मन होना चाहिए, जो आपकी बात माने, ना कि आपको समझाए। इसी विचार के साथ हम शुरुआत करने वाले हैं कर्क राशि की लिए साल का पहला महीना कैसा रहेगा। वैसे कर्क राशि वाले जो होते हैं ना, मन के बड़े इमोशनल होते हैं, इसलिए उनके लिए बात ये बहुत ज़्यादा सटीक भी है कि अगर इन्होंने मन पे विजय पा ली तो फिर ये बहुत ऊपर जा सकते हैं। ये जितनी भी राशियां हैं उनमें से भाग्यशाली राशियों में से एक है कर्क। इसका कारण ये है कि इसके दसम भाव में जाके सूर्य नीच के होते हैं, उच्च के होते हैं, माफ कीजिएगा नीच के नहीं, इनके दसम भाव में आके सूर्य उच्च के होते हैं, मतलब कार्य के क्षेत्र में ये सूर्य की तरह चमक सकते हैं। हालांकि बहुत ही ज़्यादा इमोशनल क्रिएटिव लोग हैं ये। खैर, आपके लिए क्या लेकर आया है ये जनवरी का महीना, चाहे वो आपका जॉब है, काम धंधा है और समाज में आपकी प्रतिष्ठा है, या फिर आपका प्रेम है, परिवार है, फैमिली है, प्यार है, शिक्षा है, एजुकेशन है, स्पिरिचुअलिटी है, अध्यात्म है, धन है, पैसा है, यात्राएं हैं, स्टॉक मार्केट आदि है, सभी की बातें करेंगे। पर सबसे पहले जान लेते हैं कि कौन सा ग्रह कहाँ बैठा है। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर दिलीप, और हम देख सकते हैं कि दसम भाव में जो कि पद प्रतिष्ठा, प्रमोशन और ओवरऑल आपकी समाज में स्थिति को दिखाता है, वहां पर गुरु बैठे हुए हैं। और इसकी सबसे बड़ी बात है कि गुरु पिछले तीन महीने से करीब क्या चल रहे थे, वक्री चल रहे थे, और अब मार्गी हो रहे हैं। इसके बाद देखिए, पहला दूसरा खाली, तीसरे भाव में कन्या राशि में आपके केतु गोचर कर रहे हैं। चौथा भी खाली है। पंचम भाव में वृश्चिक राशि में शुक्र का गोचर है आपका अठारह तारीख तक। अठारह के बाद ये शुक्र जो है वो धनु में आ जाएंगे।
ठीक इसी तरह मंगल जो है धनु राशि में रहने वाले हैं, बुध भी लगभग धनु में रहेंगे। सूर्य की अगर हम बात करें तो सूर्य पंद्रह तारीख तक धनु में, पंद्रह के बाद मकर राशि में जाएंगे, इसीलिए इस माह मकर संक्रांति होगी। शनि महाराज अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में गोचर कर रहे हैं। राहु की बात की जाए तो राहु मीन राशि में है और गुरु तो आपके दसम भाव में मेष राशि में गोचर कर ही रहे हैं। तो सबसे बड़ी बात यहाँ क्या हुई? यहाँ सबसे बड़ी बात हुई गुरु का मार्गी होना। बड़ा इवेंट है ये, बहुत बड़ा इवेंट है। पिछले दो तीन महीने से क्या हो रहा था, कार्य में उतार चढ़ाव, किसी का जॉब भी गया हो सकता है, ऐसे में ट्रांसफर का होना, धन में नए सोर्स का ना बनना, लड़ाई झगड़े आदि का बढ़ना, कोर्ट केस आदि का होना, कुछ ना कुछ ऐसा। अगर कोई कोर्ट केस वगैरह आपका चल रहा था तो उसमें कोई भी प्रोग्रेस ना होना, ऐसा हो सकता था गुरु के वक्री होने से। अब वो मार्गी होगा तो कुछ रास्ते बनेंगे, ये चीजें कहीं ना कहीं आगे बढ़ेंगी, जॉब आदि मिलने की संभावनाएं बनेगी, धन के नए सोर्स भी बन सकते हैं। कोर्ट केस आदि जो अगर आपका कहीं चल रहा था तो उसमें फिर आपकी जो यात्रा है विजय की तरफ या कहीं भी कुछ ना कुछ बात आगे बढ़ेगी जरूर इस गुरु की वजह से। तो एक तो ये बहुत बड़ी चेंज आया आपका इस महीने जनवरी में, साल की शुरुआत में ही। गुरु आपके भाग्य के भी कारक हैं, तो भाग्य भी स्पीड से साथ नहीं दे रहा था। मीन राशि जो है भाग्य की है आपकी, उसके स्वामी कौन है? गुरु हैं। इसी के साथ साथ गुरु छठे भाव के भी कारक हैं आपके, तो रोग ऋण शत्रु की दिक्कत भी हो सकती थी। तो उन सब चीजों में गुरु फायदा करेंगे आपको। पर याद रखिएगा गुरु का दशम में गोचर not the best, सबसे बेस्ट नहीं माना गया है। जब तक जब तक गुरु दशे में रहते हैं तो आपको बुद्धि से, ज्ञान से, दूरदृष्टि से काम लेना चाहिए कार्य के क्षेत्र पर, जॉब में, बिजनेस में, और कोई भी गलती नहीं करनी चाहिए। सही कार्य सही रास्ते पर चलते रहना चाहिए। गलती करेंगे तो फिर ये गुरु आपको दिक्कत करेंगे, कोई भी उपाय नहीं बचाएगा इस चीज में। सही रास्ते से ही गुरु यहाँ आपको हेल्प करने वाले हैं, अदरवाइज ये व्यक्ति को डिसफेम भी दे सकते हैं। इसके बाद ये तो हो गया जॉब का ज्यादा हो गया। बिजनेस वाले की बात करें तो बात तो आपके लिए भी बेटर हुई है गुरु के वक्री से मार्गी होने में, पर आपका जो सप्तम भाव है, जो बिजनेस का स्वामी है, वो अष्टम भाव में है और अपनी ही राशि में है, तो बिजनेस थोड़ा स्लोली चलेगा, धीरे से चलेगा, चीजें बहुत ज्यादा दिखाई नहीं देंगी सतह पर। प्रयास बहुत हो रहे हैं पर रिजल्ट कुछ खास निकल के नहीं आ रहा है। स्वास्थ्य की भी थोड़ी सी दिक्कत चल रही है और स्लोनेस थोड़ा सा है। आपको अपनी वाणी का बहुत ख्याल रखना है। माता पिता परिवार में भी, सास ससुर के साथ भी कुछ मतभेद या उनकी लाइफ में कुछ डिस्टर्बेंस चलते होते रह सकते हैं। हम इसको ढैया बोलते हैं। कई बार ये हमें स्वास्थ्य के प्रति ससुराल में, परिवार में दिक्कत करती है, कुछ कड़वे अनुभव भी अपनों से ये दे सकती है। कार्य के क्षेत्र में कुछ बहुत बड़ा भी हो सकता है अगर आपकी कुंडली में गुरु शनि का कोई संबंध है और दसवें की दशा अंतर्दशा चल रही है तो करियर में कुछ बहुत बड़ा अच्छा भी हो सकता है, पर उसी केस में होगा अगर ऐसा है तो।
ये जो शनि है आपके पंचम भाव पर भी दृष्टि डाल रहे हैं, मतलब प्यार मोहब्बत, उसमें भी आपको थोड़ा रेस्पॉन्सिबिलिटी निभानी पड़ेगी। कोई काम आपके सर पे आ सकता है जो आपको शायद करना पड़े अपने पति पत्नी, प्रेमी प्रेम का दोस्त, फ्रेंड्स के साथ, उनके लिए, और शायद उसके बदले आपको कुछ ना मिले, पर आपको वो रेस्पॉन्सिबिलिटी निभानी चाहिए। खैर गुरु के बारे में मैंने जो बताई थी ना पॉजिटिव चीज़ें, अच्छी चीज़ें, उनके लिए डेट्स कौन सी हैं, किस तारीख को वो हो सकती हैं, तो गुरु का जो रिजल्ट है वो छः सात पंद्रह सोलह तेईस चौबीस तारीख को आपको मिल सकता है। इसी की तरह जो शनि की मैंने बात की, वो चीज़ें आपको सात आठ सोलह और पच्चीस तारीख को हो सकती हैं। इसके बाद सूर्य, सूर्य आपके धन के स्वामी हैं और बिजनेस के भाव में आ रहे हैं। अपने अपने स्थान से अगर आप गिनेंगे तो एक दो तीन चार पाँच छठे जा रहे हैं, तो कार एक तो यही है कि धन के क्षेत्र में थोड़ा एफर्ट, हार्डवर्क, मेहनत करनी पड़ेगी, तब जाके रिजल्ट आएगा। अपने से छठा जा रहा है। वाणी का आपको थोड़ा सा ख्याल रखना अपने बिजनेस के भाव, बिजनेस के समय। पार्टनर के साथ भी अपनी वाणी को थोड़ा सा मधुर रखने की आवश्यकता है, क्योंकि सूर्य है, अग्नि ग्रह है, कैप्रिकॉन थोड़ी सी ड्राई है और कह सकते हैं कि भाई रूखी राशि है, थोड़ा शनि की राशि है। सूर्य यहाँ पर अपने मित्र भाव में तो है नहीं, तो रिश्तों में थोड़ा सा कहते हैं ना, रिश्ते बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। रहीमन धागा प्रेम का मत जोड़े चटकाए, जोड़े ते फिर ना जोड़े, जोड़े गांठ पड़ जाए। एक बार कई बार हम कुछ कह देते हैं, कुछ बोल देते हैं, कभी कई बार गुस्से में, कई बार अज्ञान में, पर अगला व्यक्ति उसको भूलता ही नहीं है, याद कर लेता है। हालांकि उसको भूल जाना चाहिए, पर फिर भी ध्यान रखें बातों का। बिजनेस में भी ये ध्यान रखें कि ईगो में कुछ ऐसा ना कह दें, ऐसा ना कर दें कि आगे जाके प्रॉब्लम हो। अदरवाइज सप्तम में जो सूर्य आ रहे हैं ये आपको बिजनेस से लाभ भी करा सकते हैं, धन का लाभ करा सकते हैं अगर आपने इन बातों का ध्यान रखा तो। यात्रा या यात्रा हो सकती है, कहीं आना जाना हो सकता है, उसको भी ये दिखा रहे हैं आपके, क्योंकि सप्तम भाव यात्राओं का भी होता है, फेम का भी होता है, आपको अवार्ड्स या नाम भी आपका हो सकता है। दसम से दसम है, चौथे से चौथा है, तो घर जमीन के बारे में भी कोई आ, प्लानिंग बन सकती है, घर लेने की, जमीन लेने की, या कुछ इस तरह का काम किया जा सकता है जमीन से रिलेटेड, क्योंकि शुक्र भी जो है ना कहीं ना कहीं राजयोग में है, तो ऐसे में वाहन और प्रॉपर्टी से संबंधित कोई काम करना है तो वाहन के लिए तीन चार इक्कीस बाईस पच्चीस इकतीस, प्रॉपर्टी के लिए एक दो छः सात दस ग्यारह पंद्रह छब्बीस जो है तारीखें शुभ रहेंगी। किसी चीज़ की नई शुरुआत करनी है आ, तो कर सकते हैं, क्योंकि गुरु अब बहुत दिनों बाद वक्री से मार्गी हो रहे हैं। ऐसे में किसी चीज़ की शुरुआत करने के लिए और कह सकते हैं कि न्यू बिगनिंग्स के लिए तीन चार सात आठ ग्यारह बारह सत्रह अठारह इक्कीस बाईस पच्चीस जो हैं तारीखें शुभ हैं। यही तारीखें जो हैं किसी चीज़ को नया नाम लेने के, नया नाम देने के लिए। कई बार हम नाम देते हैं, बच्चों को देते हैं, कुत्तों को देते हैं, अपने प्रोजेक्ट को देते हैं, उसके लिए ये अच्छा है, बढ़िया है।
इसके आ, इसके आगे बढ़ जाते हैं। देखिए शुक्र यहाँ पंचम में आए हैं तो प्रेम कोई आप में आपकी ज़िंदगी में आ सकता है, इसकी पॉसिबिलिटी यहाँ पे बनती है। वो बात अलग है कि हाँ थोड़ा सा डिफरेंस ओपिनियन हो सकते हैं जो साथ में है, पर किसी के आने की जो पॉसिबिलिटी है वो एक, दो, दस, ग्यारह, अठारह, उन्नीस और उनतीस तारीख को बन रही है शुक्र के यहाँ आने की वजह से, क्योंकि शुक्र अपने आप में जीवन साथी को दिखाते हैं, पंचम भाव प्रेम का है। इसके साथ साथ ये भी दिखाते हैं कि आपका स्पिरिचुअलिटी अध्यात्म की तरफ पढ़ाई लिखाई में मन लगेगा। पढ़ाई लिखाई के लिए महीना जो है ठीक ठीक आपका हो गया। पंचमेश कहाँ पर जा रहा है? छठे भाव में जा रहा है, तो स्वास्थ्य का ध्यान रखना है अपने पार्टनर का, वाणी को मधुर रखने की कोशिश करनी है। यहाँ बैठ के जो मंगल दसम भाव को देख रहे हैं तो आपके करियर का अगर संबंध फॉरेन से है, विदेश से है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट से है, बाहरी चीज़ों से है, हॉस्पिटल से है, जेल से है, इन्वेस्टमेंट से है, तो आपके लिए अच्छा रहेगा, बढ़िया रहेगा। छठे भाव में जब मंगल होते हैं आपको रोग ऋण शत्रु से आ, कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं निजात दिलाते हैं, पर चूंकि बुध के साथ हैं और बुध की और उनकी खास बनती नहीं है, ऐसे में आपको थोड़ा वाणी का ख्याल रखना है। और आप जो प्रयास करोगे, जो एफर्ट करोगे, जो हार्डवर्क करोगे, जो मेहनत करोगे, उसमें ध्यान रखना है कि ऐसा ना हो कि सारी मेहनत करके आप सिर्फ बहसबाजी की वजह से या गुस्से की वजह से उसको ख़राब कर दो। कर्क राशि वालों को गुस्से का खास ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि कर्क राशि पानी की राशि और पानी अगर ज़्यादा गर्म होता है, उबलता है, तो फिर अपनी शीतलता खो देता है। इस चीज़ का ध्यान रखें। मंगल हो गए, मंगल की जो दृष्टि है वो नवम भाव पर पड़ रही है। नवम भाव में राहु भी बैठे हैं, तो अपने पिता की स्वास्थ्य का ध्यान रखना, पिता के साथ बना के रखना, गुरुओं का से बना के रखना, धर्म के रास्ते पर चलते रहना। नौवें भाव का जो राहु है वो कभी-कभी आपको यात्राएं करा सकता है। गल्फ कंट्रीज हैं, दुबई, अबू धाबी या फॉरेन कंट्रीज हैं, उस तरफ ले जा सकता है, क्योंकि राहु इन चीज़ों को दिखाता है। वेस्टर्न कंट्रीज को भी दे, ले, दिखाता है कहीं ना कहीं। शनि पश्चिम दिशा है, राहु जो है साउथ वेस्ट है, तो दक्षिण पश्चिम की कंट्रीज की तरफ आपको ले जा सकता है। राहु अगर आपकी कुंडली में पितृदोष आदि है तो फिर थोड़ा सा खतरनाक है यहाँ पर। उस केस में आपको संतान के साथ, पिता के साथ, गुरुओं के साथ कुछ मतभेद करा सकता है। अगर ऐसा नहीं है तो ये राहु कहीं ना कहीं आपको अच्छे रिजल्ट ही देगा। बाहर यात्राएं करना पर एक माइनस है इसमें, कई बार वो आपको प्रेरित करेगा भैया काम मत करो, कल हो जाएगा, आलस्य भी देगा, और काम छोड़ने के लिए थोड़ा घूमना फिरना हो जाए, इस तरफ थोड़ा बढ़ा सकता है, अकर्मण्यता की तरफ भी ले जा सकता है, या फिर स्पिरिचुअलिटी आध्यात्म की तरफ भी ये राहु आपको मोड़ सकता है, डिपेंडिंग अपॉन आपकी कुंडली क्या कहती है। ये राहु हो गए। केतु की बात, केतु कम्युनिकेशन में गैप ला सकता है। हालांकि केतु तृतीय भाव में अच्छा करता है, मतलब आपके जो प्रयास होंगे उससे कुछ ना कुछ रिजल्ट आएगा, पर कम्युनिकेशन को थोड़ा सा आपको सोच समझ के कहना, आपके बोलने में कुछ गलतियां रह सकती हैं, इस चीज़ को दिखा रहा है। और केतु ये भी कह रहा है कि जिस रास्ते पे आप चल रहे हो ना, जो भी काम आप कर रहे हो, उसको थोड़ा सा स्लो करके एक बार देख लो, और कई बार केतु आपको कहेगा भैया काम ही बदल दो, काम ही सही नहीं है, तो ऐसे में थोड़ा सा रेस्ट लो और फिर से उस काम को करो तो आप बेटर करोगे, अच्छी तरह से कर पाओगे। शुक्र हो गया, केतु हो गया, धन का भाव भी हो गया। स्वास्थ्य के हिसाब से कहा जाए तो ठीक है महीना, पर थोड़ा अगर टेम्परेचर आपको पित्त की अगर आपको दिक्कत है, बुखार वगैरह आपको आता है, या अगर आपको बीपी वगैरह हाई रहता है तो आपको थोड़ा सा ख्याल रखना है, अदरवाइज अच्छा है, कोई खास दिक्कत नहीं है। ढैया तो चली रही है, वो चलती रहेगी, उसके मद्देनज़र ऑफ कोर्स हमें हमें हल्का सा ध्यान रखना है स्वास्थ्य का, खासकर कि पिता के साथ, सास ससुराल, सास ससुर के साथ हमको ख्याल रखना है। मामा मौसी इन सब के साथ भी रिश्तों में कुछ दिक्कत रह सकती है। ओवरऑल हम कहेंगे तो गुरु का गोचर पहले से बेटर हुआ है, राहु का गोचर ठीक है, शनि का थोड़ा सा नेगेटिव ही कहेंगे, सूर्य का गोचर ठीक ठीक है, मंगल का अच्छा है, शुक्र का अच्छा है, केतु का अच्छा है। तो इस तरह से हमारे गोचरों को हम कह सकते हैं कि किसका कैसा चल रहा है। अब आ जाते हैं थोड़ा त्योहारों की तरफ। उससे पहले मैं ओवरऑल जो अच्छे दिन है इस महीने में वो बता देता हूँ। तीन, छः, आठ, बारह, तेरह, सोलह, सत, तेरह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, पच्चीस, इकतीस, ये जो हैं अच्छे दिन हैं, शुभ दिन है कुछ करने के लिए। शादी विवाह के लिए सोलह, सत्रह, बीस, इक्कीस, बाईस, सत्ताईस, अट्ठाईस, तीस, इकतीस हैं। और आपका विद्या आरंभ, मतलब किसी चीज़ की शुरुआत, खास करके एजुकेशन संबंधित कोई काम है तो उसमें पाँच, सात, बारह, चौदह, इक्कीस, छब्बीस, इकतीस ये तारीखें आपके लिए शुभ रहेंगी। अब बढ़ जाते हैं त्योहारों की तरफ। देखिए त्यौहार बहुत महत्वपूर्ण है। वास्तव में त्यौहार हमारी पहचान है, हम कौन है, कहाँ से आए हैं, हमारे त्यौहार उस चीज़ को दिखाते हैं, हमारी संस्कृति है, सिर्फ धर्म की बात नहीं है। तो इसमें चौदह तारीख की लोहड़ी है, लोहड़ी की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। पंद्रह का पोंगल है, पोंगल की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। और सूर्य जो है उत्तरायण हो रहे हैं, मकर संक्रांति है आपकी पंद्रह तारीख को ही, उसकी भी आपको शुभकामनाएं। तेईस तारीख को सुभाष चंद्र बोस जयंती है, छब्बीस तारीख को रिपब्लिक डे है, ग्यारह तारीख को पौष की अमावस्या है और पच्चीस तारीख को पौष की पूर्णिमा है। सात तारीख को सफला एकादशी और इक्कीस तारीख को पौष की पुत्रदा एकादशी है। पुत्रदा मतलब संतान से यहाँ पे मतलब है। ओम नमो नारायणाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नौ तारीख को भौमा प्रदोष व्रत है, नौ तारीख को ही मासिक शिवरात्रि है, बाईस तारीख को सोमा प्रदोष व्रत है। चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम ओम नमः शिवाय। उनतीस की संकष्टी है आपकी और पंद्रह तारीख की मकर संक्रांति है। सूर्य का जो परिवर्तन हो रहा है वो पंद्रह तारीख को हो रहा है, इससे पहले सूर्य यहाँ पर रहेंगे। तो ये हो गया मेरी तरफ से आपके लिए राशिफल, कर्क राशि के लिए जनवरी का राशिफल। मुझे आशा है कि आपको पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा।
और अगर आप पहली बार देख रहे हैं और आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर सकते हैं। कुछ ना कुछ कमेंट कीजिएगा, क्या सुझाव है वो आप दे सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें, सभी का ख्याल रखें, कुछ ना कुछ अच्छा नया बढ़िया देखते रहें, सुनते रहें और करते रहें, क्योंकि संसार कर्म प्रधान है। आपने अंत तक इस वीडियो को देखा, इसके लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।